हाय दोस्तों, आज की इस फिल्म की कहानी में चोल वंश की राजनीति और महल में होने वाले षड्यंत्र के बारे में दिखाया गया। इस फिल्म में आपको विक्रम, कार्थी, जयराम रवि, ऐश्वर्या राय और त्रिशा कृष्णन देखने को मिलेंगे। एक हजार साल पहले चोल साम्राज्य में एक राजा सुंदर चोल के दो बेटे और एक बेटी थी। बड़े बेटे का नाम आदित्य और छोटे बेटे का नाम अरुण था, जिसे लोग पोन्नियिन सेल्वन कहकर बुलाते थे क्योंकि वो बचपन में पोनी नदी में डूबने से बच गया था और तभी से उसका नाम पोन्नियिन सेल्वन पड़ गया था। तंजोर के महल में चोल वंश के राजा सुंदर चोला बीमार पड़े हुए थे और उधर सिंगला में अरुण वहां के राजा महेंद्र से युद्ध करने के लिए गया हुआ था और दूसरी तरफ आदित्य नॉर्थन में युद्ध कर रहे थे। उसके बाद आदित्य को पता चलता है कि कन्नूर के महल में कोई षड्यंत्र रचा जा रहा है और उसी का पता लगाने के लिए आदित्य अपने मित्र वंदियथेवन को वहां पर जाने के लिए कहता है और वहां पर उसे जो भी पता लगे उसके बारे में अपने पिता राजा सुंदर चोला और अपनी बहन कुंदाबाई को बताने का आदेश भी देता है। वहां पहुंचकर वंदियथेवन चोल वंश के सबसे शक्तिशाली सामंत को देखता है। सामंत अपनी उम्र से छोटी रानी नंदिनी से शादी कर ली थी, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत थी। महल पहुंचकर वंदियथेवन चुपके से सामंत और कुछ मंत्रियों की बातें सुनने लगता है, जहां पर वह कह रहे होते हैं, सुंदर चोला तंजौर के सिंहासन पर अपने बड़े बेटे को बैठाना चाहते हैं, जबकि उनको सिंहासन कंधार आदित्य के बेटे मदरतन को राजा बनाना चाहिए क्योंकि उस सिंहासन का असल हकदार वो ही है। तभी वहां पर मदरतन आकर अपने राजा बनने की ख्वाहिश को साझा करते हैं। इसके बाद मंत्री और सभी लोग मदरतन को राजा बनाने का षड्यंत्र बनाने लगते हैं और ये सारी जानकारी वंदियथेवन सुन लेता है और इस जानकारी को कैसे भी करके राजा सुंदर चोला तक पहुंचना चाहता है और वहां जाते टाइम रास्ते में नंदिनी मिल जाती है, जहां पर नंदिनी वंदियथेवन को शाही अंगूठी देकर कल तंजोर के दरबार में मिलने के लिए उसे बुलाती है। उसके बाद वंदियथेवन उस अंगूठी को लेकर तंजोर के सेनापति से मिलता है, उसे बताता है कि पलुवेतारायर ने उसे ये शाही अंगूठी देकर उसके लिए राजा सुंदर चोला के लिए उन्हें पैगाम देने के लिए कहा है। इसीलिए सेनापति उसे राजा के पास ले जाता है, जहां पर वंदियथेवन सुंदर चोला को बताता है कि पलुवेतारायर और बाकी मंत्रियों ने मिलकर उनके सिंहासन को छीनने का षड्यंत्र रचा है और उन्हें पैगाम देने के लिए आदित्य ने ही उसे कहा है। इस बात के बाद सेनापति को उस पर थोड़ा शक हो जाता जाता है क्योंकि सेनापति पलुवेतारायर का ही छोटा भाई था और इसीलिए वो वंदियथेवन को कैद करने के लिए अपने साथियों के साथ भेजता है, पर वंदियथेवन उनके चंगुल से निकलकर भाग जाता है।
वहां से वह सीधा नंदिनी के महल में पहुंच जाता है, जहां पर वह बताता है कि वो आदित्य के पैगाम को उसकी बहन तक पहुंचाने आया। तब नंदिनी उससे कहती है कि पैगाम कुंदावई तक पहुंचाने के बाद वो जो भी पैगाम उसे दे वह सबसे पहले उन्हें आकर बताएं। तब तक वह वहां पर पलुवेतारायर आ जाते हैं और उन्हें पता चलता है कि उनके नाम पर कोई दूत राजा सुंदर चोला से मिलकर गया है। इस पर वो सेनापति से कहते हैं कि उन्होंने किसी को भी नहीं भेजा था, उन्हें कैसे भी करके भी उसे पकड़ना होगा होगा और पलुवेतारायर के नंदिनी के पास आने से पहले कि वो वंदियथेवन को दूसरे रास्ते से निकाल देती है। नंदिनी ने ऐसा इसलिए किया था ताकि उसे कुंदावई के योजना के बारे में पता चल सके और यहाँ हमें ये पता चलता है कि नंदिनी यहाँ अपने प्रेमी दीप पांड्यन की मौत का बदला लेने के लिए ही यहाँ पर आई थी और वहाँ पर वह अपने एक साथी धर्मा सिंगला जाकर अरुण मोझी को मारने के लिए कहती है। दूसरी तरफ वंदियथेवन राजकुमारी कुंदावई से जाकर मिलता है और उसे पलुवेतारायर द्वारा महल में किए जाने वाले षड्यंत्र की जानकारी देता है। तब कुंदावई उसे सिंघला जाकर अरुण मोझी को तंजावुर लाने का आदेश देती है। यहाँ पर हमें ये भी पता चलता है कि राजकुमारी कुंदावई और वंदियथेवन एक दूसरे को पसंद करते हैं। कुंदाबाई को भी राजनीति की अच्छी समझ थी और राजा सुंदर चोला के बीमार होने के बाद से वो ही सब कुछ संभाल रही थी। उधर मधुर रतकन की माँ उसे सिंहासन की मोह को छोड़ने के लिए कहती है और उसे बताती है कि उसके पिता ने खुशी से राजा सुंदर चोला को अपना सिंहासन दिया था, पर मधुर रतकन उनकी आज्ञा की अवहेलना करके वहां से चला जाता है क्योंकि उसे किसी भी हालत में सिंहासन चाहिए था। दूसरी तरफ नॉर्थन में काफी युद्ध लड़ने के बाद आदित्य के दादा सा उसे तंजौर वापस चलने के लिए कहते हैं, मगर आदित्य गुस्से में उनसे बोल देता है कि वह तंजौर में कभी भी कदम नहीं रखेगा क्योंकि वहां पर नंदिनी रहती है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि बचपन में आदित्य नंदिनी से प्रेम करता था और वह भी उसे पसंद करती थी और नंदिनी का अनाथ थी और उसके राजवंश के बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए राजा सुंदर चोला ने उन दोनों की शादी कराने से मना कर दिया था और उसके बाद नंदिनी अचानक से कहीं पर गायब हो गई थी। नंदिनी के जाने के दुख में आदित्य में युद्ध में व्यस्त हो गया। तभी एक दिन नंदिनी उसके सामने कई सालों बाद आ गई और उस समय नंदिनी पंड्या राजा वीर पांड्यन से प्रेम करती थी। जब आदित्य का वीर पांड्यन के साथ युद्ध हुआ था तो वीर पांड्यन जंगल में जाकर छुप गया था। जब इस बारे में आदित्य को पता चला तो वो उसे मारने के लिए वहां पहुंच गया था जहां पर उसे नंदिनी उसे वीर पांड्यन के साथ दिखाई दी थी। नंदिनी ने वहां वीर पांड्यन को छोड़ने के लिए हाथ भी जोड़े थे, पर आदित्य ने उसके सामने ही वीर पांड्यन का सर धड़ से अलग कर दिया था और तब से नंदिनी ने चोल वंश और आदित्य को खत्म करने की कसम खा ली थी और आदित्य के अंदर का प्यार भी अब नफरत में बदल चुका था।
नंदिनी ने पलुवेतारायर शादी कर ली थी तो आदित्य उसके महल में कदम भी नहीं रखना चाहता था, वो उसे भुला ही नहीं पा रहा था। उधर सिंगला में अरुणमोझी यानी पोन्नियिन सेल्वन राजा महेंद्र को हराकर अपने गुरु जी से मिलने आता है, जहां पर गुरु जी अरुण की उदारता और बहादुरी को देखकर सिंगला का सिंहासन पर बैठने के लिए कहते हैं, मगर उनके इस प्रस्ताव से मना कर देता है क्योंकि उसने अपने जीवन को तंजोर और चोल वंश को समर्पित कर दिया था। अगले सीन में कुंदावई तंजोर महल आ जाती है और महल में चल रहे षड्यंत्र के बारे में अपने पिता राजा सुंदर चोला को बताती है। वहीं पर हम पलुवेतारायर और उनके मंत्रियों को अपनी योजना के बारे में बात करते हुए देखते हैं, जहां पर वो लोग आदित्य और अरुण के आने से पहले सुंदर चोला को अपनी बातों में लेकर मध रतन को राज्य अभिषेक कराने की योजना बना रहे थे और उसके बाद नंदिनी पलुवेतारायर को आगे की योजना बताएं कि उन्हें कैसे भी करके उनको आदित्य और अरुण को एक साथ आने से रोकना होगा। नंदिनी का प्लान था कि वह कैसे भी करके अरुण को महल में बुला ले, क्योंकि अरुण यहाँ पर होगा तो आदित्य नहीं आ पाएगा और फिर दोनों भाइयों को अलग करके मार सकते हैं। उधर पुनिया नाम की नाव चलने वाली वंदियथेवन को सिंगला लेकर आ जाती है और उसी वक्त एक और नाव में पांड्यन के कुछ गुंडों को लेकर वहां उसे नहीं पता था कि वो लोग अरुण को मारने के लिए आए हैं। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि कुछ पलुवेतारायर अपने मंत्रियों को लेकर राजा सुंदर चोला के पास आते हैं और उन्हें अपनी बातों में लेकर अरुण को तंजोर आने के लिए कहते हैं और इसके लिए वह राजा सुंदर चोला की मोहर लगाकर अरुण को सिंगला आने के संदेश को अपने सेनापति के साथ सिंगला के लिए भेज देते हैं, पर ये सब कुंदावई को सही नहीं लग रहा होता है। इस पर राजा सुंदर चोला उसे कहते हैं वो नॉर्थन जाकर आदित्य को यहाँ पर लेकर आए, उनके दोनों बेटों की आने के बाद लोग कुछ भी नहीं कर पाएंगे। इसी बीच नंदनी तंजोर की गद्दी पर बैठने का सपना देख रही होती है। दूसरी तरफ वंदियथेवन पोन्नियिन सेल्वन से जाकर मिलता है और उन्हें राजकुमारी कुंदावई का पैगाम देता है, साथ ही राजकुमारी वंथी का भी पैगाम देता है। वंथी से अरुण की शादी होने वाली थी और वे एक दूसरे से प्रेम करते थे। उसके बाद वहां से महल की तरफ जाते वक्त पांड्यन के गुंडे उन पर हमला कर देते हैं और वहां पर उन्हें मोनिमा आकर बचा लेती है। ये वही जिन्होंने अरुण को जिन्होंने बचपन में भी पोनी नदी में डूबने से बचाया। उधर राजकुमारी कुंदावई आदित्य को तंजोर लाने के लिए नॉर्थन पहुंच जाती है। वहां पर कुंदाबाई आदित्य को तंजोर चलने के लिए कहती है, मगर आदित्य तंजोर जाने के लिए साफ मना कर देता है क्योंकि वहां पर उसे नंदिनी देखने को मिलने वाली थी। वहां पर वह कुंदावई से शिकायत भी करता है कि उसने भी उस समय पर नंदिनी से उसको दूर करने के लिए राजा सुंदर चोला का साथ दिया था और उसी वजह से वह इतना खतरनाक बन गया।
तब कुंदावई उसे समझाती है कि उस समय यही करना सही था कि उसने राज्य के बारे में सोचा था, राज्य के लोग कभी भी नंदिनी को स्वीकार नहीं करते। साथ ही कुंदाबाई आदित्य को बताती है कि पलुवेतारायर ने अरुण को तंजौर बुलाने के लिए सेना भेज दी है, इसलिए उसे भी तंजौर पहुंचकर अपने पिता और भाई का साथ देना चाहिए। पर आदित्य बहुत जिद्दी था और वो तंजौर जाने के लिए फिर भी मना ही कर देता है। उधर सिंघला में पूर्णिमा को पता चलता है कि पलुवेतारायर की सेना अरुण को ले जाने के लिए आई है और उसी बीच पांड्यन के गुंडे वहां के राजा महेंद्र से मिलने के लिए कई सारे लोगों को मार रहे थे। तभी कालमुगर के गुंडे धर्मा को महेंद्रन के पास लेकर आता है और वहां पर धर्मा महेंद्रन को बताता है कि पलुवेतारायर की सेना अरुण को ले जाने के लिए यहाँ पर आई है, अगर वह साथ दे तो रास्ते में वो लोगों अरुण को खत्म कर सकते हैं, फिर उन्हें सिंगला में किसी से खतरा नहीं रहेगा और इसके लिए महेंद्रन मान जाते हैं। उधर पूर्णिमा अरुण के पास आकर उन्हें बता देती है पलुवेतारायर की सेना उन्हें तंजोर ले जाने के लिए शाही पैगाम के साथ यहाँ पर आ चुकी है। यह सुनकर वंदीथेवन अरुण से कहता है कि जरूर पलुवेतारायर की कोई चाल होगी, पर अरुण फिर भी उस सेना के साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है क्योंकि उसे शाही पैगाम को मना करके उनकी बेइज्जती नहीं करना चाहता था और उसी वक्त प्लान बनाकर अपनी राजा वाली वेशभूषा को वंदियथेवन को दे देता है कि और वो साधारण कपड़ों में पूर्णिमा के साथ समुंदर की तरफ निकल जाता है ताकि कोई भी उसे पहचान नहीं पाए। उसके बाद महेंद्रन की सेना और पांड्यन के लोग पलुवेतारायर की सेना को मार देते हैं और पोन्नियिन सेल्वन समझकर वंदियथेवन को पकड़ लेते हैं, पर उन्हें बाद में पता चलता है कि पोन्नियिन सेल्वन नहीं है, इसीलिए वंदियथेवन को अपनी जहाज पर लटका देते हैं। ये देखकर अरुण पूर्णिमा के साथ पांड्यन के जहाज की तरफ जाता है और वहां पर पहुंचकर पांड्यन के लोगों से लड़ाई करने लगता है और तभी समुद्र में बहुत बड़ा तूफान आ जाता है जिससे उनका जहाज डूब जाता है। अरुण लड़ाई में बहुत ज्यादा जख्मी हो चुके थे तो वो समुद्र में डूब जाते हैं और उनका कुछ भी पता नहीं चल पाता है। इधर तंजौर महल में राजा सुंदर चोला के पास खबर आती है कि पोन्नियिन सेल्वन की समुद्र में डूबने से मृत्यु हो गई है। ये सुनकर राजा सुंदर चोला को हार्ट अटैक आ जाता है और राजकुमारी कुंदावई को भी ये सुनकर बड़ा धक्का लगता है। जब आदित्य को इस बारे में पता चल जाता है तो वह गुस्से में अपनी सेना के साथ निकल पड़ता है क्योंकि उसे पता था कि सबके पीछे नंदिनी ही है। इसी के साथ में पोन्नियिन सेल्वन का पहला अध्याय समाप्त।
और भी नई फिल्मों की एक्सप्लेन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Hindi Movie Explainer को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।